नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सुक्रवार का दिन मा लक्ष्मी को दिन है और मा लक्ष्मी सुख बैभव बिलास के देवी है और सुक्रवार के दिन मा लक्ष्मी के अगर अराधना की जाए तो आपके जीवन के हर कस्ट मिट जाते हैं सुक्रवार के दिन कुछ ऐसी वस्तु है जो भूल कभी किसी को नहीं देना चाहिए वरना मालक्ष्मी चली जाती है तो आज हम आपको विसेश प्रियोग बताएंगे तो वैसे तो हर दिन हर एक भगवान के लिए समर्पित है और हम दिन के अनुसार भगवान की पुजा करते हैं और सब दिन का महत्वी अलग है तो धन की आवसकता हर किसी को है बिना धन का गुजारा करना और संभव है इसलिए सुक्रवार के दिन अगर धन की देवी मालक्ष्मी की विधिवत पूजा करें तो आपके मन की इच्छाएं सिग्र अतिशिग्र पूरी होती है धन एक ऐ पाने के लिए कभी-कभी तो गलत काम भी करते हैं लेकिन देखिए धन सही माक से पाया जाए तो सर्वोत्तम पर आज हम बात करेंगे कैसे आप मालक्ष्मी को सिंपल तरीके से प्रसंद करें कि जीवन में खुसिया चलिया है एक तो सुक्रवार के दिन कोसिस करें कि सफेद पुर्ने तया सफेद नहीं सफेद यानि ब्राइट वाइट जो होता है उस कलर का कपड़ा पहने तो मालक्ष्मी प्रसंद होती है क्योंकि मालक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए चमकीला वस्तर अतिया वस्त्यक है एक छोटा सा काम कीजिए एक पीला रंग का कपड़ा ले अगर पीला कपड़ा ना हो तो लाल कपड़ा भी चलेगा या गुलाबी रंग भी चलेगा धन की मुस्किले दूर होती हैं करजों की समस्या समाथ हो जाती है बहुत सिंपल प्रयोग है आप किसी भी सुक्रवार ये प्रयोग कर सकते हैं याद रखे पीली कौडी पांच लेन करें वरना जगरा जल्दी खत्म नहीं होगा और दूसरी बात अगर पती पत्नी में बेवज़त ना हो तो सुक्रवार के दिन सफेद खीर सफेद मिठाई बनाइए और एक दूसरे को खिलाईए तो प्रेम बढ़ेगा वैसे इस दिन दही खाकर घर से निकलना चाहिए दही मालक्ष्मी प्रशन्य भी होंगी कारियों में सफलता मिलेगी चुकि मालक्ष्मी स्वभागे की देवी हैं तो जीवन में सुख स्वभागे भी देती हैं और अच्छा स्वास्ति भी देती हैं और मा की आधना करने से संपत्ति की बिर्धी होती है संतान की प्राप्ति होती इसलिए शुक्रवार के दिन आप अगर पास में आपके कहीं पर मालक्षमी का मंदीर है, स्रीहरी का मंदीर है, तो वहाँ पर आप चाहें, तो बतासा अरपित कर दें, आपके पास और ज्यादा है, तो आप संख या कोडी भी अरपित कर सकते हैं, कमल का पुस पर अरपित कर स सफेद वस्तू से मां अतिसिग्र प्रशन होती है जीवन में सुख सौभागे देती है अब कहते हैं घर में किसी भी समय लक्षमी आ सकती है लेकिन साम का वक्त एक ऐसा वक्त होता है जब मां लक्षमी आती है आती है इसलिए साम के वक्त कुछ ऐसे काम है जो भूल कर भी नही पूरे घर में लाइट जलाई ये रॉसन कर दीजे घर को घर के मुख्य दरवाजे पर जो होता है दरवाजे के पास आके बैठ ये मत साइड में बैठ ये रास्ता को खुला छोड़ दे ताकि मालक्षमी आ सके घर में जर्ड़ा लडाई जैसी चीजें मत करें बाद भी बाद ना करें वैसे तो मालक्षमी को इत्र बहुत पसंद है आप अगर सुकरवार के दिन गुलाब का इत्र मालक्षमी को भेट करें और नित्य प्राता आप चाहें तो रूई में लगा कर भी उन्हें समर्पित कर सकते हैं और इसके बाद अपने खुद को आप नाभी में लगा सकते हैं ऐसा करने से मालक्षमी मानसिक सांती देती हैं और धन की बरकत देती हैं तो यह बहुत सिंपल प्रयोग है अपनी अमित रूप से गुलाब का इत्र मां को पित करें फिर अपने भी लगा लें तो इससे आपका भाग्योदे होता है तो सुकरवार के सुकरवार भी अगर आप करते हैं तो जीवन जीना सरल हो जाएगा जीवन की मुस्किले समाथ हो जाएगी गाए को अगर सुकरवार के दिन आप रोटी खिलाएं अपने हाथों से तो मालक्षमी हमेशा के लिए आपके घर में रहती हैं कहीं नहीं जाएंगी तो अपने हाथों से गाए को रोटी खिलानी का अभ्यास भी बना सकते हैं हमेशा ही अपने घर को स्वक्ष बनाए रखें पवित्र बनाए रखें और साम के समय किसी को भी पैसे मत दीजिए किसी भी दिन लेकिन सुक्रवार के दिन वो कौन सी बस तुई जो भूल कर भी किसी को नहीं देनी चाहिए देख में दही तो किसी भी दिन किसी को ना दे यह आप जैसे ही देओगे खड़े-खड़ लक्षमी आपके घर से चली जाएगी ध्यान रखना है आपको देखिए जहां पर मोर यानि की मोर पंक मयूर होता है ना पिकॉक तो जहां पर नित्ति करते हैं अगर वहां कि आपको कभी मिट्टे मिल जाए तो थोरा सा लाकर जरूर रख लीजिएगा एक लाल रंग के कपड़े में बान कर कहते हैं इससे धल लाब होता है तो यह भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा वैसे घर में एक तूलसी का पौधा जरूर लगाईए और उसके नीचे आप किसी दिन को टुकरा चांदी का स्कौइट टुकरा अगर सुक्रवार के दिन और चंदन की लकड़ी अपनी मनत बोलके किसी नदी में भातेवे पानी में प्रवाहित कर दे तो मनत पूरी होती है अगर नित्य दिन एक ही बेल पत्र सही परमा लक्ष्मी को अर्पित करना सुरू कर दे नित्य प्राता सुक्रवार के दिन से सुरू करके या आप किसी भी दिन से कर सकते हैं जिस दिन आपके लिए संभब हो तो माना जाता है लक्ष्मी स्थिर हो जाती है हमेशा ही अपने आपको थोड़ा सा इत्र बेगर लगा के एकदम से सुगंधित बनाए रखें जो लोग इसा धनिया साबूत धनिया आप पानी में भीगो दें और उसको अपने घर के गमले में मिट्टी में कहीं भी लगा दें इसका जो पौधा निकलेगा घर में सुक्सांती लाएगा निगेटिव उर्जा को दूर रखेगा अपस में प्रेम बढ़ाएगा तो संतान की चाहत है तो हर सिंगार का पौधा घर में लगाईए निमित रूप से पानी दीजिए जैसे आप अपने छोटे बच्चे को देख खाल करते हैं वैसे ही कीजिए यकीन मानिये जैसे जैसे ये पौधा बढ़ा होगा संतान की प्राप्ती होने की प्रबल संभाव ना बन जाएगी तो सुक्रबार के दिन मा लक्षमी को आप माखाने की खीट चाबल की खीट या फिर आप चाहें तो सफेद मिठाई यानि दूद की बनीवे मिठाई भी अर्पित कर सकते हैं इससे भी लक्षमी स्थिर रहती है घर में प्रेम बढ़ता है और सब कोई मिलक कर खाये और सुक्रबार के दिन जहां तक संभव हो कि प्रेम से रही है खासकर पतीबत नहीं तो पहली चीज दही किसी को नहीं देनी चाहिए सुक्रबार के दिन दूसरी चीज है आप सुक्रबार के दिन जहां तक संभव हो अपना सुहाग का सामगरी किसी से से शेर ना कर जरूर लिखे दलेवाद